अक्सर जब हम खिच्री बनाते हैं तो बच्छी जाती है और फिर उसे बात भी कोई भी खाना नहीं पसंद करता है आज से जो आपकी बच्ची भी खिच्री रहे कभी वेस्ट नहीं जाएगी हाई एवरिवन वेल्कम बैक टू माय चैनल ज्योती स्ट्रगलर ब्लॉग आई होब आप लोग बहुत अच्छे होंगे और माता राने के पास सदेव आप पर यूहीं बनी रहे हैं तो फ्रेंड्स आज मैंने दो पहर में खिच्री ही बनाया था क्योंकि मुझे खाना का बनान तो अब इसे बनाने के बाद आप जो ताजी वाली साधी सी खिच्री उसे भूली जाए कभी आपकी बज्चे होई खिच्री जो है वेश्ट नहीं जाएगी तो मेरे पास जो भी हरी सब्जिया थी जैसे बैंगन टमाटर गोभी हरी मिर्च और धनिया पता जो भी हरी अब जितने हरी सब्जिया को निकाल लिया है अब जितने भी हरी सब्जिया तो आप जाए करेंगे सबसे पहले मैं गोभी को तोड़ रही हूं घुपी ही हम पूरा एक नहीं डालेंगे बहुत जादा हो जाएग क्योंकि खिच्री को आट थी तो आप देख रहे थे और गो कट पानी में डाल दूँगी ताकि धुल भी जाए तो बहुत जादा गोभी मैंने नहीं लिया है आप देख सकते हैं कुल मिला कर 8 पीस मेरा गोभी है और यह बैगन मैंने बीज बाला बैगल लिया है बैगन को भीना हम लोग बस कट कर लेंगे बहुत जादा मोटा भी नहीं है और बहुत जादा चोटा भी ने बस गलाना है बैगन को समझ लेजे उसे हिसाब से हम लोग बैगन को कट लेंकर लेंगे सारी सबजी को मैं साथ में एक साथ पानी में डालते जा जारी हूं जितनी भी सबजी आं मतलब कि धन्या पत्ती भी मैं जो है ना काट करके इसी मे बस फ्रेंड्स आप मेरी व्लॉग को कहां से देख रहे हैं प्लीज जरू बताना और अगर वीडियो अपको थोड़ी से अच्छी लगी ना तो प्लीज जरू कर दिजेगा और ब्लॉग में आकरी तक बने रहेगा तो हरी मेर्च को भी मैनिस में डाल दिया है अब सारी की सब् relativ आने तो सब्सक्राइब couldn भी में दुल और तो बैसे सब्सक्राइब कर रहे ह older लिए मेंड़ साथ कि मैं अलग कर ले मुंझी हूं क्रूल यूज करेंगे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा जब तक मेरा गुभी फून रहा है तो चलो मुझे न हरी मिर्च और थोड़े से मैंने लहशन चिलके रखे हुए थे क्योंकि लहशन और हरी मिर्च को हमें रफली चॉप कर लेना है तो मैंने लहशन को भी एक्तम बारी चॉप कर लिया आप चाहे तो इसे किसी से ना क्रस कर सकते हैं मतलब कूच के भी डाल सकते हो उसके बद हरी मिर्च को भी मैंने छोट छोटे काट लिया बहुत छोटे नहीं काटे हैं कहीं बच्चे नहें खाना पसंद करें तो उसके बाद सारी सब्जियों को मैं एक साथ एक ही प्लेट में निकाल ले रही हूं इधर जो मेरा गुवी थरा वह भी अच्छी तरह से फ्राई हो जुका है एक अच्छा कलगान तक मैंने गुवी को फ्राई कर लिया सारी मेरा ज्यादा था आप देख सकते हैं गुवी तलने के बाद मेरा तेल बच यह है वलेशन और हरी मिर्च को बहुत ज्यादा भुनना नहीं है वलेशन को एक अच्छा कलगान तक भुनना है मतलब बहुत जाता जलाएगा नहीं नहीं तो टेस्ट पुरा हो जाएगा अब सा समसाली दनिया पाउडर इक चमच जीरत पाउड़र आदा चमच काली मिर्च पाउडर डर मैंने हरी मिर्च का पहले युद श्यादा करें निलाल मिर्च ञड़ाए ढाल में हल्डी ऺड़ा धस चला करके लिग भी ताकि यह अच्छ से बिना पानी कहीं गल जाए थोड़ थोड़ देर पर धकन हटा हटा कर अम इसे चला लेना है ताकि यह जले नहीं अच्छ से गलते रहे इस प्रोस्टेस को हम लोगों बार बार करना है तब जब तक की सब्जी अच्छ से गल ना जाए महारी सब्जी आना पानी कहीं तो अच्छ तरीके से गल जाती है यह गली होई सब्जी ना आप रोटी की साथ दिखाएगा तो काफी स्वाधिश लगता है अम लिए जो सब्जी है जैसे गल जाती है मैं इसमें डाल देरी पानी और पानी डालने के पाद एक अच्छा जब उबाला जाता है त अब इसे ना मैं लीड लगा के फुल फ्लेम पर फिर सचड़ा दूंगे पकने के लिए बस हमें इसे विसल नहीं लगाना नहीं तो खिच्री बहुत जादा गल जाएगी तस मिनट हमनों खिच्री को पका लेना है तब तक इधर मैं सोची चलो फुड़ा सा पापड अगर तल लेती हूं कि उसके विन खिच्री मजानी होता है तो मेरे घर का पापड मतलब मेरी ममी मुझे यह पापड बना के दी है यह साबुदाना का पापड है जो बहुत ज्यादा स्वादिश लगती है और साथ में यह चावल के इसे क्या बोलते है चरोरी बोलते साथ बहुत पापड के साथ सर्व कर रही हूं तो आपको यह कैसे लगी जरू बताइएगा वह मिलता है नेक्स्ट वीडियो में